हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने educational YouTube channel SKD zone में। हम लोग पढ़ रहे हैं जीव जनन कैसे करते हैं। इस चैप्टर के अंतर्गत पिछले वीडियो में हम लोगों ने खत्म किया था पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन को। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन पे मिल जाएगा, वहां जाकर के आप उसे डिटेल में पढ़ सकते हैं। और इस वीडियो में हम लोग शुरू करेंगे मानव में जनन यानी reproduction in human बींग्स। ठीक, तो सबसे पहली बात कि जो मानव है ना, उसमें जो जनन है वो होता है लैंगिक जनन यानी Sexual Reproduction. अलैंगिक जनन मानव में नहीं होता है। ठीक, तो सीधी सी बात है क्या कि मानव में लैंगिक जनन यानी Sexual Reproduction होता है। ठीक, और सीधी सी बात है कि जब लैंगिक जनन होगा तो युग्मकों यानी गैमीट्स का निर्माण होगा। तो ह्यूमन के केस में नर युग्मक को कहते हैं शुक्राणु यानी स्पर्म, और मादा युग्मक को कहते हैं अंडाणु यानी ओवम। ठीक, अब क्या है कि वह आयु या वह उम्र जब परिपक्व शुक्राणु और परिपक्व अंडाणु का निर्माण शुरू हो जाता है तो उसे कहते हैं किशोरावस्था या यौनारंभ। ठीक, मतलब क्या है कि बचपन से ही, मतलब जन्म से ही शुक्राणु और अंडाणु का निर्माण नहीं होता ह्यूमन बॉडी में। एक निश्चित उम्र पार करने के बाद नर में शुक्राणु का, परिपक्व शुक्राणु का और मादा में परिपक्व अंडाणु का निर्माण शुरू होता है, और उसी निश्चित उम्र को, उस उम्र को कहते हैं, उस आयु को कहते हैं किशोरावस्था या यौनारंभ। ठीक, मतलब बहुत ही सिंपल सी बात क्या है कि जीवन की वह अवधि जब नर में परिपक्व शुक्राणु तथा मादा में परिपक्व अंडाणु का निर्माण शुरू हो जाता है तो उसी अवधि को, जीवन के उसी अवधि को कहते हैं किशोरावस्था या यौनारंभ, इंग्लिश में कहते हैं प्यूबर्टी। क्लियर है? अब क्या है कि किशोरावस्था या यौनारंभ के समय बहुत सारे शारीरिक और मानसिक परिवर्तन आते हैं दोनों में, लड़कों में भी और लड़कियों में भी। कुछ परिवर्तन जो होते हैं दोनों में कॉमन होते हैं, मतलब लड़कों में भी होते हैं और लड़कियों में भी, और कुछ परिवर्तन जो होते हैं वो केवल लड़कियों में होते हैं, कुछ परिवर्तन जो होते हैं वो केवल लड़कों में होते हैं। तो हमारा अगला टॉपिक वही है कि किशोरावस्था यानी यौनारंभ में होने वाले परिवर्तन। तीन जगह में बांटा गया। क्या है कि पहले तो एक समान होने वाले परिवर्तन, मतलब जो दोनों में, लड़कों में और लड़कियों दोनों में एक समान होते हैं, वो परिवर्तन यहाँ लिखे गए हैं। लड़कियों में जो परिवर्तन होते हैं केवल लड़कियों में, वो यहाँ लिखे गए हैं, और जो केवल लड़कों में परिवर्तन होते हैं वो यहाँ लिखे गए हैं। और कब होते हैं? किशोरावस्था यानी प्यूबर्टी के समय। क्लियर है? तो देखते हैं दोनों में एक समान होने वाले परिवर्तन, जो किशोरावस्था या यौनारंभ के समय जो दोनों के शरीर में एक समान जो परिवर्तन होते हैं वो क्या है कि पहला है कांख एवं जांघों के बीच जननांगों के पास गहरे रंग के बालों का उगना। दूसरा क्या है, त्वचा का तैलीय होना। और तीसरा जो परिवर्तन है वो है कभी-कभी मुहासे निकलना। तो ये तीनों जो परिवर्तन हैं ये किशोरावस्था में होते हैं। किसमें? दोनों में, लड़कों में भी और लड़कियों में भी। अब क्या है कि लड़कियों में जो परिवर्तन होते हैं वो क्या-क्या है? स्तन यानी ब्रेस्ट के आकार में वृद्धि होती है। दूसरा कि स्तन के अग्रभाग की त्वचा का रंग गहरा हो जाता है यानी डार्क हो जाता है। और क्या है, रजोधर्म की शुरुआत हो जाती है यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाता है। अब ये रजोधर्म क्या है, मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या है, वो हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये हम लोग पढ़ेंगे अभी आगे, रजोधर्म। ठीक, अब देखते हैं लड़कों में क्या परिवर्तन होता है। तो लड़कों में परिवर्तन क्या है कि चेहरे पर दाढ़ी मूछ का निकल आना और आवाज़ का फटना, यानी आवाज़ भारी हो जाती है, मोटी हो जाती है। ठीक, अब क्या है कि ये सारे परिवर्तन जब दिखने लगते हैं लड़कों और लड़कियों में, तो ये दर्शाते हैं कि वो लैंगिक परिपक्व हो चुके हैं, लैंगिक तौर पे वो परिपक्व हो चुके हैं। मतलब क्या है कि अब वो लैंगिक जनन कर सकते हैं, उनके अंदर वो क्षमता आ गई है। ठीक, यानी सिंपल सी बात, बात क्या है कि ये सभी परिवर्तन, ये जो परिवर्तन दिख रहे हैं ना, और भी बहुत सारे परिवर्तन हैं, मानसिक परिवर्तन भी होता है, सोच बदलती है, ज़्यादा सजगता आ जाती है, है ना, ये सारे परिवर्तन भी होते हैं। तो ये सभी परिवर्तन जो हैं वो क्या है कि लैंगिक परिपक्वता को दर्शाते हैं, यानी ये परिवर्तन आने पे ये पता चलता है कि अब वो किशोरावस्था में आ चुका है। ठीक, वो जो ह्यूमन है, चाहे मेल हो या फीमेल, और अब वो लैंगिक जनन कर सकता है, उसके अंदर वो क्षमता आ गई है। ठीक, और क्या है, मानव में जनन मानव जनन तंत्र के द्वारा संपन्न होता है। यानी हमारा जो अगला टॉपिक होगा वो क्या है, मानव जनन तंत्र, जिसमें दो होते हैं, नर जनन तंत्र होता है और मादा जनन तंत्र होता है। तो इतना स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं क्या, मानव जनन तंत्र यानी ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम। मानव जनन तंत्र के अंतर्गत सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे नर जनन तंत्र यानी मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को। ठीक, तो देखिए, नर जनन तंत्र के अंतर्गत जो भी अंग शामिल हैं उन अंगों को दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन-कौन से हैं? पहला भाग है प्राथमिक जनन अंग और दूसरा है सहायक जनन अंग। और ये बंटवारा उन अंगों का उनके कार्य के आधार पर हुआ है। क्या है समझिए कि प्राथमिक जनन अंग वे अंग होते हैं जो युग्मकों का यानी गैमीट्स का निर्माण करते हैं, और सहायक जनन अंग वे अंग होते हैं जो उन युग्मकों को उस स्थान तक पहुंचाते हैं जहां पे निषेचन होना है। और साथ ही साथ ये सहायक जनन अंग जो हैं ये युग्मकों के पोषण में भी सहायता करते हैं और भी बहुत सारे काम करते हैं।
ठीक, यानी मुख्य काम जो है युग्मकों का निर्माण वो करता है क्या, प्राथमिक जनन अंग करते हैं, और उसमें सहायता भिन्न भिन्न तरीके से कौन करता है, वो करते हैं सहायक जनन अंग। क्लियर है। अब नर जनन तंत्र के अंतर्गत जो प्राथमिक जनन अंग है वो है वृषण यानी टेस्टिस, और इसकी संख्या होती है एक जोड़ी, एक जोड़ी। ठीक, यानी वृषण जो है, जो प्राथमिक जनन अंग है किसका, नर जनन तंत्र का, उसकी संख्या होती है एक जोड़ी यानी दो। ठीक, अब ये है कि ये स्थित कहाँ होते हैं, तो ये एक जोड़ी जो वृषण है ये उदर गुहा के बाहर एक थैली जैसी संरचना में उपस्थित होते हैं जिसे वृषण कोश यानी स्क्रोटम कहते हैं। ठीक, सिंपल सा है कि उदर गुहा यानी एब्डोमिनल कैविटी के बाहर एक थैली जैसी संरचना होती है, उसी थैली जैसी संरचना को कहते हैं वृषण कोश यानी स्क्रोटम, और उसी में ये एक जोड़ी वृषण उपस्थित होते हैं। ठीक, इस चीज को आप इस फिगर में भी देख सकते हैं। देख सकते हैं कि कैसे वृषण एक थैली जैसी आकृति में उपस्थित है जिसका नाम लिखा गया क्या, वृषण कोश। ठीक, और भी इसमें बहुत सारी संरचनाएं हैं जिनका नामकरण वहां डायग्राम में हुआ है, तो उस डायग्राम से आप सहायता ले सकते हैं इन सारी चीजों को समझने के लिए। क्लियर है, आगे चलते हैं। अब क्या है कि ये जो एक जोड़ी वृषण है ये उदर गुहा से बाहर क्यों स्थित है, शरीर के बाहर क्यों है एक थैली जैसी आकृति में, इसके भी पीछे बहुत बड़ा कारण है। देखिए, वृषण का मुख्य काम है नर युग्मक यानी शुक्राणु का निर्माण करना, और शुक्राणु का निर्माण जो होता है वो शरीर के तापमान से कम तापमान पर होता है। यानी शुक्राणु का निर्माण होने के लिए आवश्यक है कि उसको, वृषण को शरीर के तापमान से लगभग दो से ढाई डिग्री सेल्सियस कम तापमान मिले। ठीक, और ये काम उसका पूरा कर देता है वृषण कोश। क्यों? क्योंकि उदर गुहा के बाहर स्थित होता है, तो बॉडी टेम्परेचर से यानी शरीर के तापमान से लगभग दो से ढाई डिग्री सेल्सियस कम तापमान उसका होता है, जो कि वृषण के लिए अच्छा होता है। क्या करने के लिए? शुक्राणु का निर्माण करने के लिए। क्लियर है? तो अगला पॉइंट वही लिखा गया है कि वृषण कोश का तापमान शरीर के तापमान से कम होता है, जो शुक्राणु के निर्माण के लिए आवश्यक है। क्लियर है ये पॉइंट, क्यों बाहर स्थित होता है उदर गुहा से? ठीक, अब क्या है, कार्य क्या है वृषण का? तो अभी बताया गया क्योंकि प्राथमिक जनन अंग है इसलिए सबसे मुख्य काम इसका क्या होगा, युग्मक का निर्माण करना। और नर युग्मक को क्या कहते हैं ह्यूमन के केस में? शुक्राणु कहते हैं। शुक्राणु यानी स्पर्म। तो पहला ही मुख्य काम है इसका वृषण का, वो है शुक्राणु का निर्माण करना। ठीक, और दूसरा जो काम है वो है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का उत्पादन करना और उसका स्रावण करना। ठीक, अब क्या है कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का काम क्या है, तो देखिए टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का पहला काम है जो नर युग्मक यानी शुक्राणु है उसके निर्माण का नियंत्रण करना, जो शुक्राणु का निर्माण हो रहा है उसका नियंत्रण यही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन करता है। और दूसरा काम क्या करता है, किशोरावस्था में लड़कों में जो भी परिवर्तन आते हैं, जो भी लक्षण नए नए उत्पन्न होते हैं, उसका भी नियंत्रण यही करता है। यानी कह सकते हैं टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है वो मेल सेक्स हार्मोन है, यानी पुरुषों में जो पुरुषों वाले लक्षण होते हैं उन सभी का नियंत्रण यही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन करता है। ठीक, यानी मुख्य क्या काम है, दो ही काम है कि शुक्राणु का निर्माण जो है उसका नियंत्रण करता है, और दूसरा किशोरावस्था में या यौनावस्था में जो परिवर्तन आते हैं, जो लक्षण गेन होते हैं लड़कों में, उन सभी लक्षणों का भी नियंत्रण ये करता है। तो ये दोनों काम है मुख्य इसके, इसको लिख लेते हैं यहाँ पे इसका काम। तो ये दोनों कार्य हैं जो टेस्टोस्टेरोन मुख्यतः करता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन क्या करता है, शुक्राणु उत्पादन का नियंत्रण करता है, यानी शुक्राणु का जो निर्माण कर रहा है वृषण, उसका नियंत्रण ये हार्मोन करता है। और दूसरा कि लड़कों में यौनावस्था या किशोरावस्था के समय जो लक्षण उत्पन्न होते हैं, नए नए लक्षण आते हैं, उनका भी नियंत्रण ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन करता है। क्लियर है? तो ये खत्म हुआ क्या, प्राथमिक जनन अंग। अब देखते हैं सहायक जनन अंग कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले है शुक्रवाहिनी, दूसरा है मूत्रमार्ग और तीसरा है सहायक ग्रंथियां। तो पहला शुक्रवाहिनी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं वास डिफरेंस, क्या काम करता है, शुक्राणुओं को वृषण से मूत्रमार्ग तक पहुंचाती हैं ये नलिकाएं। फिगर में आप देख सकते हैं इसको। इसकी संख्या होती है दो, मतलब एक नली एक वृषण से निकली होती है और दूसरी नली दूसरे वृषण से। और ये काम क्या करते हैं, देखिए शुक्राणुओं का निर्माण हुआ है कहाँ, वृषण में, और वो वहाँ से मूत्र मार्ग यानी एक नलिका होती है जिसके, जिसके थ्रू ये जो शुक्राणु है ये बाहर निकलता है, तो उस वृषण से मूत्र मार्ग तक पहुंचाने का काम कौन करता है, यही नलिकाएं जिसका नाम है शुक्रवाहिनी यानी वास डिफरेंस। इसको आप देख सकते हैं यहाँ फिगर में। क्लियर है? और क्या है कि अब ये है कि मूत्र मार्ग यानी यूरेथ्रा जिसे इंग्लिश में कहते हैं, ये क्या है, तो यह मूत्र यानी यूरिन तथा वीर्य यानी सीमेन दोनों के बाहर जाने का मार्ग है। देखिए फिगर में आप देख सकते हैं कि ये पतली सी नलिका होती है, मूत्र मार्ग जो है यूरेथ्रा, वो एक पतली सी नलिका होती है।
जो दोनों के लिए कॉमन रास्ता होता है। किसके किसके लिए? एक तो मूत्र के लिए यानी यूरिन के लिए, यूरिन वहीं से होते हुए पास होता है, बाहर जाता है, और दूसरा शुक्राणु के लिए। और ये शुक्राणु वहाँ पहुँचने से पहले कुछ तरल पदार्थों से मिक्स हो जाते हैं और उसी को सम्मिलित रूप से तब कहते हैं वीर्य यानी सीमेन। यानी दोनों के लिए, मूत्र के लिए और वीर्य के लिए, इन दोनों के लिए ये जो यूरेथ्रा है यानी मूत्र मार्ग है, ये कॉमन रास्ता होता है, मतलब दोनों वहीं से होते हुए बाहर निकलते हैं। क्लियर है? थोड़ा सा और डिटेलिंग अभी वीर्य के बारे में होगी। अब क्या है, जो आखिरी अंग है सहायक जनन अंग में, वो है सहायक ग्रंथियां। इंग्लिश हो जाएगा क्या? Accessory glands. कुछ सहायक ग्रंथियां भी होती हैं नर जनन तंत्र में। कौन कौन से हैं? मुख्यतः दो हैं, शुक्राशय ग्रंथि है तथा प्रोस्टेट ग्रंथि है। अब ये ग्रंथियां क्योंकि ग्रंथि हैं इसलिए कुछ ना कुछ स्रावित करेंगी, तरल पदार्थ स्रावित करते हैं ये। और अब क्या है कि इन ग्रंथियों द्वारा स्रावित तरल पदार्थ शुक्रवाहिनी में पहुंचते हैं तथा शुक्राणुओं से मिलकर वीर्य यानी सीमेन का निर्माण करते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल सा है, ये जो शुक्रवाहिनी है यानी वास डिफरेंस जो है, ये शुक्राणुओं को वृषण से मूत्रमार्ग तक लेके आता है और अभी वो नलिका में होता ही है, शुक्राणु अभी आ ही रहा होता है, मूत्रमार्ग में पहुंचने से पहले ही उसी शुक्रवाहिनी नलिका में ये शुक्राशय से और प्रोस्टेट ग्लैंड से निकला हुआ जो तरल पदार्थ है वो शुक्राणुओं में मिक्स हो जाता है, जाकर के मिल जाता है। और तब उस पदार्थ को, उस जो मटेरियल जब बन गया है शुक्राणु और वो तरल पदार्थ मिल करके आपस में, उसी को कहते हैं वीर्य यानी सीमेन। तो यहाँ वही लिखा गया है, फिर से समझ लीजिए कि इन ग्रंथियों, कौन से ग्रंथियों, शुक्राशय और प्रोस्टेट से, इन ग्रंथियों द्वारा स्रावित तरल पदार्थ शुक्रवाहिनी, शुक्रवाहिनी जहाँ पे शुक्राणु है, में पहुँचते हैं और वहाँ पहुंचकर क्या होता है, शुक्राणुओं से मिलकर वीर्य यानी सीमेन का निर्माण करते हैं। क्लियर है? यानी एक लाइन में कहना हो कि वीर्य यानी सीमेन कहते किसे हैं, तो आप सिंपल सा कह सकते हैं कि सहायक ग्रंथियों यानी शुक्राशय ग्रंथि तथा प्रोस्टेट ग्रंथि से निकले हुए तरल पदार्थ जब मिक्स हो जाते हैं शुक्राणुओं के साथ, तो उस मिश्रण को कहते हैं वीर्य यानी सीमेन। ठीक, अब क्या है कि ये तरल पदार्थ काम क्या करते हैं, तो देखिए ये तरल पदार्थ शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करते हैं तथा उनके स्थानांतरण में सहायता करते हैं। तो ये दोनों प्रमुख कार्य है किसके, उन तरल पदार्थों के जो शुक्राशय और प्रोस्टेट ग्रंथियों से निकलते हैं। क्लियर है? हाँ, और एक बात कि ये मूत्र मार्ग यानी यूरेथ्रा जो पतली सी नलिका वो दिख रही है, उसके चारों ओर एक मांसल आवरण होता है। उसी मांसल आवरण को या उस मांसल आवरण से बने हुए अंग को कहते हैं पेनिस यानी शिश्न, जो कि आपको फिगर में दिख रहा होगा। ठीक, तो ये रहा नर जनन तंत्र का बहुत ही आसान सा एक्सप्लेनेशन। एक स्क्रीनशॉट लीजिए।
तो ये रहा नर जनन तंत्र। अब हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे मादा जनन तंत्र, निषेचन और भी बहुत सारे टॉपिक्स को। ठीक, तो इस वीडियो में फिलहाल यहीं तक। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स के डिस्कशन के साथ।